वेल, दो हज़ार तेईस शुरू हो चुका है और सबको बेसब्री से इंतजार था इस वीडियो का कि दो हज़ार तेईस में ऐसे कौन से चुनिंदा शेयर्स हो सकते हैं जहां पे हम निवेश कर सकते हैं। इन्वेस्टमेंट, सट्टे की बात नहीं कर रहा हूं, हम बात करें इन्वेस्टमेंट की। दोस्तों इन्वेस्टमेंट वो तरीका है, अगर आप अच्छे शेयर्स को चूज कर लेते हैं, अच्छा निवेश कर लेते हैं, तो शायद आपकी रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट बहुत जबरदस्त हो जाती है। बहुत जल्दी आप वेल्थ क्रिएशन करने लग जाते हैं और आप करोड़पति बनने के जो अपना सपना है उसकी पहली सीढ़ी पर चढ़ जाते हैं। सब चाहते हैं एनालिसिस करना, सब चाहते हैं स्टॉक फाइंड आउट करना, सबके पास टाइम नहीं होता है, सबके पास वो एनालिसिस के टूल्स नहीं होते हैं। तो जितना मेरा बीस साल का एक्सपीरियंस है उसके अनुभव के तौर पे आपके लिए इस वीडियो में मैं लेकर आया पांच चुनिंदा शेयर्स जो शायद आप अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हैं। दोस्तों ये किसी भी तरह की बाइंग या सेलिंग एडवाइस नहीं है, जो मेरी ऑब्जर्वेशन है, जो मेरी स्टडी है वो आपसे शेयर कर रहा हूं। तो पूरा एनालिसिस करके दिया है, आप प्लीज इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। कौन से पांच ऐसे शेयर्स अगर पसंद आए तो कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजिएगा, पसंद नहीं आए तो भी कमेंट जरूर कीजिएगा। और हाँ, ये वो शेयर्स हैं जिनको मैंने अपने डीप एनालिसिस के, उनकी क्वालिटी के हिसाब से, उनकी मैनेजमेंट के हिसाब से, उनके फाइनेंशियल्स के हिसाब से, उनकी जो क्वालिटी हो सकती है, जो वैल्यू पिकिंग हो सकती है, उन सब पैरामीटर्स को ध्यान में रखते हुए इनको चूज किया है। बहुत ज़्यादा लेंथी वीडियो नहीं रहेगा, बहुत ही क्रिस्प एंड प्रिसाइज रहेगा। आप चाहें तो इसकी बाद में डीप एनालिसिस कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि मैं हर स्टॉक के बारे में डीप एनालिसिस करके दूं तो भी कमेंट सेक्शन में बताइएगा, तो आपके लिए एक एक स्टॉक की मैं डीप एनालिसिस करके दूंगा। इस वीडियो में सिर्फ पांच शेयर्स है। नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए पांच स्मॉल कैप्स भी लेके आने वाला हूं, फिर आपके लिए मिड कैप्स भी लेके आने वाला हूं और शायद multibagger shares की लिस्ट भी आपके सामने आने वाली है। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन प्रेस रखिए ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। और दोस्तों एजुकेशन और लर्निंग पर सबका अधिकार है, तो प्लीज अपने दोस्तों से अपनी ट्रेडिंग कम्युनिटी में इन वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा, क्योंकि वीडियो को बनाने में बड़ी मेहनत लगती है, तो जिम्मेदारी होती है कि आपको सही शेयर्स चूज करके दिए जाए ताकि आप जो भरोसा मुझ पे दिखाते हैं वो आपका भरोसा ना टूटे। दोस्तों वीडियो पसंद आए लाइक कीजिएगा। और हाँ, अगर आप निवेश की शुरुआत दो हज़ार तेईस में नए तरीके से करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देश के सभी दिग्गज ब्रोकिंग हाउसेज के लिंक इसमें दिए हैं, जो डिस्काउंट ब्रोकर्स हैं, जहां पे आप फ्री डीमैट ट्रेडिंग अकाउंट खोल सकते हैं। For example Fyers, Zerodha, Upstox, Angel Broking, Stoxkart, जिसमें भी आप अकाउंट खोलना चाहें सबके लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए और दो हज़ार तेईस की नई शुरुआत कीजिए। एक से ज़्यादा ब्रोकर रखने में कोई भी हर्ज नहीं है, क्योंकि एक तो फ्री है, दूसरा सबके पास अपनी अपनी टेक्नोलॉजी है, अपने अपने फीचर्स हैं, और कभी कभी टेक्निकल ग्लिच की वजह से कभी कभी आपका एक ब्रोकर डाउन हो जाता है तो आपको दूसरा ब्रोकर जरूर मदद करेगा। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन को चेक कीजिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और मजे करते हैं। और दोस्तों प्लीज वीडियो को आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस वीडियो को लाइक प्रेस करके आगे बढ़ेंगे तो शायद मोटिवेट हूं आपके सामने नया कंटेंट लेकर आने वाला। दो हज़ार तेईस में बहुत सारी चीजें नई होने वाली है, तो प्लीज चैनल पे बने रहें। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, सोशल मीडिया हैंडल्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं, कहीं पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, जैसे इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, फेसबुक और यूट्यूब पे तो आप हैं ही। और बहुत जल्दी आपके लिए यूट्यूब का एक शॉर्ट चैनल लेके आने वाला, जहां पे आपको क्रिस्प इन्फॉर्मेशन शॉर्ट वीडियोस के तौर पे मिलने वाली है। तो स्टे ट्यून्ड, टच में रहिए, बहुत मजा करेंगे। Wish you all a very very happy new year, happy investing, stay tuned.
दोस्तों सबसे पहला शेयर जो मैं आपके सामने रख रहा हूं उसका नाम आपके सामने रिवील करूंगा। पहले स्टॉक की इंसाइट्स देख लेते हैं कि स्टॉक हमें क्यों पसंद आ रहा है। पहले स्टॉक्स के पॉजिटिव नेगेटिव्स देख लेते हैं। सबसे पहला स्टॉक कौन सा आने वाला है जिसका एनुअल रेवेन्यू तेईस परसेंट के आसपास बढ़ा है। नेट प्रॉफिट अगर एनुअल की बात करें वो शायद सिक्स परसेंट के आसपास गिरा हुआ दिखाई दे रहा है। स्टॉक ने अंडर परफॉर्म किया है सेक्टर के कंपैरिजन में सेवनटीन परसेंट से, तो शायद अंडर परफॉर्मिंग स्टॉक है। मुझे ऐसे स्टॉक पसंद आते हैं जिनमें पोटेंशियल रहता है ऊपर जाने के लिए। अगर पॉजिटिव्स की बात करें तो debt to equity ratio is less than one and healthy. This implies that its assets are financed mainly through equity, मतलब ये पॉजिटिव पॉइंट है। और म्यूचुअल फंड की होल्डिंग इंक्रीज हुई है पॉइंट एट एट परसेंट के हिसाब से। Interest coverage ratio high one point five से हायर है, मतलब ये भी इंटरेस्टिंग है, ये भी पॉजिटिव है। और क्वार्टरली रेवेन्यू जो बढ़ रहा है fourteen point two one percent year on year growth देखने को मिल रही है। क्वार्टरली नेट प्रॉफिट भी ईयर ऑन ईयर बढ़ रहा है forty three point forty percent इस बार देखने को मिला है। और price to earning ratio eighteen point seven nine है, lower than the sector P ratio thirty seven point six nine, which is very very positive. Return on equity ten percent से बीस परसेंट के बीच में रेंज कर रही है, that is fine. Promoter share holding point five four decrease हुई है, ये थोड़ा सा नेगेटिव पॉइंट दिखाई देता है, बट थोड़ा सा शायद इग्नोर किया जाता है। प्रमोटर ने कुछ भी प्लेज इसमें नहीं करके रखा हुआ, ये पॉजिटिव है इसके बारे में। नेक्स्ट के ऊपर चलते हैं। नेक्स्ट क्या इसमें चीज दिखाई देती है आपको, कंपनी क्या है? Company was incorporated in nineteen ninety five. It is engaged primarily in the construction of roads, bridges, flyovers and irrigation projects. Company के बारे में और फाइनेंशियल देखते हैं। कंपनी की मार्केट कैप सात हजार तीन सौ इक्यानवे करोड़ की है। स्टॉक का पी बीस का है। R O C return on capital employed is one point two percent. Current price two sixty three rupees चल रहा है। बुक वैल्यू eighty nine point eight है। R O E sixteen point four है, फेयरली पॉइज्ड है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। और कंपनी की हाई लो की बात की तो थ्री थर्टी का हाई लगा है, टू हंड्रेड थ्री का लो लगा है, तो लो के कहीं ना कहीं आसपास चल रहा है। डिविडेंड भी कंपनी दे रही है, dividend yield point zero nine percent है, फेयर है, फेस वैल्यू टू रुपीज की है, वो भी ठीक है। अब कंपनी के चार्ट के ऊपर नजर डालते हैं। ये कंपनी का चार्ट दिखाई देता है जो मेरी अपनी एनालिसिस है, ये फायर्स के ऊपर मैंने किया गया है। फायर्स बहुत ही जबरदस्त ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है जिसके ऊपर आप एनालिसिस बहुत शानदार कर सकते हैं। ट्रेडिंग व्यू का प्रीमियम वर्जन यहाँ पे फ्री में मिलता है, तो आप अगर आप अकाउंट खोलना चाहें तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस कंपनी के चार्ट में कुछ इंटरेस्टिंग फैक्टर्स दिखाई दे रहे हैं, शायद ये स्टॉक ब्रेकआउट कर सकता है, एक फ्लैग पैटर्न फॉर्म करता हुआ दिखाई दे रहा है, इसको एक्युमुलेट कर सकते हैं। दो सौ बीस के स्टॉप लॉस के हिसाब से targets two eighty five, three hundred ten, three fifty four हो सकते हैं। Current market price two fifty four के आसपास चल रहा है। होल्डिंग पीरियड छह महीने से एक साल। दोस्तों बिल्कुल भी ये बाइंग सेलिंग एडवाइस नहीं, ये मेरी अपनी एनालिसिस है, मेरी अपनी ऑब्जर्वेशन है, आपसे शेयर कर रहा हूं, तो प्लीज अपनी एनालिसिस करने के बाद ही इसमें ट्रेड लीजिए। कंपनी कौन सी है चलिए रिवील कर देता हूँ। कंपनी है के एन आर कंस्ट्रक्शन लिमिटेड। चलिए नेक्स्ट कंपनी के पास चलते हैं, कौन सी दूसरी कंपनी है जो हमारे पोर्टफोलियो में बन सकती है, उसके इंसाइट्स देख लेते हैं क्या है। कंपनी का जो एनुअल रेवेन्यू है वो बढ़ा है छप्पन परसेंट से, एनुअल प्रॉफिट बढ़ा है अट्ठाईस परसेंट से। स्टॉक का जो प्राइस है अंडर परफॉर्म किया है सेक्टर से छप्पन परसेंट पिछले साल के मुकाबले में, ये थोड़ा सा नेगेटिव है, बट ऐसे ही स्टॉक्स में ही पोटेंशियल देखने को मिलता है। Debt to equity ratio zero है, डेट फ्री कंपनी है। म्यूचुअल फंड से अपनी होल्डिंग को थोड़ा सा घटाया है पॉइंट वन फोर के हिसाब से, चलेगा कोई बात नहीं है। इंटरेस्ट कवरेज रेशियो भी वन पॉइंट फाइव है, that means it is able to meet its interest payment comfortably within its earning. ये बहुत ही शानदार पॉजिटिव पॉइंट है। नेक्स्ट पॉजिटिव पॉइंट को देखें, क्वार्टरली रेवेन्यू बढ़ा है एक सौ चौदह परसेंट के हिसाब से, क्वार्टरली नेट प्रॉफिट भी बढ़ रहे हैं, पॉजिटिव है, प्राइस टू अर्निंग रेशियो भी पॉजिटिव है, रिटर्न ऑन इक्विटी न्यूट्रल है, टेन ट्वेंटी परसेंट में रेंज कर रही है, which is okay. Promoter share holding same है और प्रमोटर प्लेज जीरो है, तो ये सब चीजें तो बिल्कुल ठीक है। कंपनी करती क्या है?
Company was incorporated in nineteen ninety-eight. It is into business of gas, city gas distribution in National Capital Territory of Delhi. मतलब दिल्ली में ये कंपनी गैस का काम करती है और कंपनी की जो जो रीचेस हैं वो कहाँ कहाँ तक है? नोएडा तक, ग्रेटर नोएडा, गाजियाबाद, हापुड़, गुरुग्राम, मेरठ, शामली, कानपुर, मुजफ्फरनगर, करनाल, रेवाड़ी, हमीरपुर, फतेहपुर, अजमेर, पाली, राज राजस्थान। मतलब बहुत ही जबरदस्त तरीके से कंपनी पॉइस है और ये कंपनी एक ज्वाइंट वेंचर के साथ भी है, गेल के साथ में, और साथ में है इसका भारत पेट्रोलियम के साथ में भी एक ज्वाइंट वेंचर दिखाई देता है। कंपनी के अगर फाइनेंशियल्स की बात की जाए, ट्वेंटी नाइन थाउजेंड करोड़ की कंपनी है, बड़ी कंपनी है। स्टॉक का पी नाइनटीन पॉइंट फोर का है, R O C twenty six point five percent बहुत ही अट्रैक्टिव है। करंट प्राइस फोर हंड्रेड सेवनटीन है, बुक वैल्यू एक सौ छह रुपए की, आर ओ ई भी बहुत अट्रैक्टिव है नाइनटीन पॉइंट एट की। हाई लो की बात की जाए, फोर सेवेंटी एट का हाई लगाया था कंपनी ने और अभी चार सौ सत्रह चल रही है, तो हाई के रेंज में कहीं ना कहीं ट्रेड करिए। लो रहा थ्री ट्वेंटी वन के आसपास में। डिविडेंड यील्ड बहुत शानदार है one point three two percent, face value दो रुपए की है। अब कंपनी के चार्ट पे नजर डालने की कोशिश किया तो कंपनी का होल्डिंग पीरियड एक साल के आसपास अगर हम देखें तो अभी इसको एकुमुलेट किया जा सकता है तीन सौ नब्बे से तीन सौ चालीस के बीच में। टारगेट कहीं ना कहीं चार सौ अस्सी से छह सौ रुपए तक के हो सकते हैं। बट ये मेरा आउटलुक है, मेरा ऑब्जर्वेशन, कोई बाइंग सेलिंग एडवाइस बिल्कुल भी नहीं है। और ये कंपनी कौन सी है? This company is Indraprastha Gas Limited. अभी तक तो आपको पता लग ही गया होगा कि Delhi based gas company, gas distribution business I G L के पास में है और सरकार चाहती है कि स्टेट ओन्ड गैस कंपनीज घर घर तक पहुंच जाए, तो ऐसे केस में इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड बहुत ही शानदार कंपनी उभर के आती है। चलिए थर्ड कंपनी को देखते हैं इस रेस में कौन सी कंपनी है। पहले स्टॉक से इनसाइट पे नजर डालते हैं। एनुअल रेवेन्यू इस कंपनी का जिसके बारे में बात करने वाला हूं छब्बीस परसेंट बढ़ा है। एनुअल नेट प्रॉफिट इक्यावन परसेंट बढ़ा है। स्टॉक ने अंडर परफॉर्म किया सैंतीस परसेंट। देखिए मैं ऐसे स्टॉक्स ढूंढ रहा हूं जो शायद अंडर परफॉर्म कर चुके हैं, शायद कहीं ना कहीं परफॉर्मेंस के चांसेस हैं। Debt to equity ratio zero, debt free company है। म्यूचुअल फंड ने होल्डिंग थोड़ी सी डिक्रीज की है, इतना बहुत चलता रहता है, लोग माल बेचते हैं तो म्यूचुअल फंड की होल्डिंग तो सेल हो ही जाती है। Interest coverage ratio is higher than one point five, मतलब ये भी अपने इंटरेस्ट पेमेंट्स को कंफर्टेबली मैनेज कर पा रही है। क्वार्टरली रेवेन्यू बढ़ा है, नेगेटिव है। क्वार्टरली नेट प्रॉफिट थोड़ा सा गिरा ट्वेंटी परसेंट के आसपास में, बट ठीक है, कंपनी जब गैस डिस्ट्रीब्यूशन घर घर तक पहुंच जाएगा तो आने वाले टाइम में मेरे ख्याल से कंपनी आउट परफॉर्म कर सकती है। Price to earning ratio nineteen point nine है, which is lower than its sector P ratio forty four point one, which is very very positive. Return on equity twenty percent से ज्यादा है, बहुत ही शानदार है। प्रमोटर होल्डिंग सेम है फोर्टी थ्री परसेंट के आसपास है। प्रमोटर प्लेज जीरो है, कोई प्लेजिंग नहीं है। और कंपनी के बारे में बात की जाए तो कंपनी क्या करती है? Company this company is a cloud communication provider enabling business to communicate with their customers and independent recipients. It is headquartered in Hyderabad. It is a global A to P application person messaging platform provider. अपने सेक्टर की दिग्गज कंपनी। कंपनी का मार्केट कैप नौ हजार सात सौ करोड़ का, स्टॉक का पी नाइनटीन का है। कंपनी की R O C very very attractive fifty eight point eight percent, huge.
करंट मार्केट प्राइस है सात सौ रुपए के आसपास है, बुक वैल्यू एक सौ दस रुपए की है, R O E forty eight percent guys, very very interesting. High low है टू जीरो नाइन सेवन, लो लगाया है पांच सौ चौरासी रुपए का। अभी हाल फिलहाल कंपनी ने बाय बैक भी अनाउंस किया है, इसके ऊपर एक स्पेशल वीडियो भी मैंने बनाई है, शायद आपने उसको गेस कर दिया होगा। Dividend yield point eight four है, फेस वैल्यू एक रुपए का है और चार्ट बड़ा ही अट्रैक्टिव दिखाई देता है, एक बाइंग जोन दिखाई दे रहा है। तो मुझे लगता है कंपनी का शायद कहीं ना कहीं ब्रेकआउट सात सौ रुपए के ऊपर, सात सौ बीस रुपए के ऊपर एक ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है आने वाले टाइम में। नजर बना के रखिए, वॉल्यूम्स भी अट्रैक्टिव दिखाई दे रही है। सात सौ पंद्रह का भी करंट भाव दिखाई दे रहा है। टारगेट, मेरा टारगेट नौ सौ बीस से बारह सौ रुपए तक का है इसका एक साल के अंदर अंदर में। बड़ी अच्छी रिटर्न यहाँ देखने को मिल सकती है। आप अपना टारगेट सेट कीजिए, कोई बाइंग सेलिंग एडवाइस नहीं है। कंपनी का नाम मैं रिवील करता हूँ and the third company in the list is Tanla Platforms Limited. Well दोस्तों, वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज लाइक प्रेस कर दीजिए और लाइक प्रेस करके ही आगे बढ़िएगा और कमेंट सेक्शन में कमेंट छोड़ के जाइए कि ये वीडियो पसंद आ रही है या नहीं। आपके हर कमेंट को पर्सनली रीड करता हूँ। इंप्रूवमेंट के स्कोप होंगे तो इंप्रूव करेंगे। जितने भी अच्छे कमेंट्स होंगे उनको सबको मेरी तरफ से एक हार्ट मिलने वाला है और सबको thanks का अप्रिसिएशन मिलने वाला है और नेगेटिव कमेंट्स को भी welcome मिलने वाली है। चलिए नेक्स्ट स्टॉक को देखते हैं, कौन सा चौथा स्टॉक है। चौथा स्टॉक भी ऐसा ही शानदार लेके आया हूं जिसका एनुअल रेवेन्यू बढ़ा है एक सौ बावन परसेंट से, एनुअल नेट प्रॉफिट बढ़ा है तिहत्तर परसेंट। दोस्तों कभी कभी कंपनी क्वार्टरली परफॉर्म नहीं करती, बट एनुअली अगर देखें पिछले साल से इस साल कंपनी ने परफॉर्म किया तो वहां पे उसकी परफॉर्मेंस नेट दिखाई देती है हम जब लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करने की कोशिश करते हैं। स्टॉक ने इस स्टॉक ने भी अंडर परफॉर्म किया है पॉइंट वन सिक्स परसेंट से। रिटर्न ऑन इक्विटी थोड़ी सी नेगेटिव दिखाई दे रही है, प्रमोटर शेयर होल्डिंग सेम है, प्रमोटर का प्लेज जीरो है। क्वार्टरली रेवेन्यू देखिए बढ़ा है एक सौ अठारह परसेंट से, क्वार्टरली नेट प्रॉफिट भी बढ़ा है। Debt to equity ratio is less than one and which is very very healthy. Mutual funds की होल्डिंग बिल्कुल सेम है, इंटरेस्ट कवरेज रेशियो इसकी भी वन पॉइंट फाइव है, मतलब कंपनी ये भी अपने इंटरेस्ट पेमेंट्स को बहुत कंफर्टेबली मीट आउट कर पा रही है। कंपनी के बारे में बात की जाए तो कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई थी दो हज़ार चार में। Company engineering and design company है, engaged in the electronics manufacturing services, E M S which is called. And the company provides integrated services and solutions to the O E Ms from the initial product concept stage to volume production through concept of co-creation and product realization. Very, very interesting business model they have. And the market cap is four thousand eight hundred sixty-seven crores. Stock P is sixty-three, which seems very, very high. But ठीक है, अच्छी कंपनीज कभी-कभी महंगी पी पे मिल जाती हैं। R O C sixteen percent का है, करंट प्राइस टू सेवेंटी सिक्स का है, बुक वैल्यू एटी टू रुपीज की है, R O E thirteen percent की, which is okay. High है थ्री फोर्टी थ्री का, टू फोर्टी नाइन के आसपास का लो लगा है, तो कहीं ना कहीं ये स्टॉक अपने बॉटम के आसपास मिला। डिविडेंड नहीं है कंपनी का, फेस वैल्यू दस रुपए की है। बिल्कुल लेटेस्ट कंपनी है, इसलिए इसके फाइनेंशियल ऐसे अभी नहीं दिखाई दे रहे, इसलिए इसका पी बहुत महंगा है। लेटेस्ट इसका I P O आया है और ये कंपनी आने वाले टाइम में बहुत ही जबरदस्त आउट परफॉर्म कर सकती है। चलिए चार्ट को देख के शायद आपको अंदाजा लगे ये कंपनी कौन सी है। बहुत ही रिसेंटली दो हज़ार बाईस में ही इसका I P O आया था। इस कंपनी का ब्रेकआउट शायद दो सौ नब्बे के ऊपर होता दिखाई देता है और टारगेट रहेगा चार सौ प्लस। होल्डिंग पीरियड वन ईयर, शायद उससे ज्यादा भी हो सकता है। मेरी एनालिसिस है, कोई बाइंग सेलिंग एडवाइस नहीं गाइस, प्लीज अपनी एनालिसिस करके ही बाइंग कीजिएगा। एंड the company अगर आपने गेस किया है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, नहीं किया wait for second, one two three, here we go.
Yes, this is Syrma S G S Technologies Limited. This is fourth stock in the list. तो पसंद आया हो please press likes and move ahead. Next and fifth stock, last last in the list, जिसका एनुअल रेवेन्यू बढ़ा है सत्ताईस परसेंट से, एनुअल नेट प्रॉफिट बढ़ा है बारह परसेंट से, स्टॉक ने अंडर परफॉर्म किया अड़तालीस परसेंट से। देखिए अंडर परफॉर्म स्टॉक में ही परफॉर्मेंस करने का दम होता है। Debt to equity ratio is one and healthy, which is okay. Mutual fund ने अपनी होल्डिंग को बढ़ा है पॉइंट टू परसेंट के आसपास में। इंटरेस्ट कवरेज रेशियो इसका भी वन पॉइंट फाइव है, which is very very healthy. Quarterly revenue गिरा है सोलह परसेंट से, क्वार्टरली नेट प्रॉफिट गिरा है। देखिए but annual profit, annual revenue बढ़ा है, क्वार्टरली गिर रहा है। कंपनी कभी कभी क्वार्टरली खराब कर सकती है, बट एनुअली अगर परफॉर्म कर रही है तो शायद कंपनी पॉजिटिव हो सकती है। ये मेरा मानना है, आपका मानना अलग हो सकता है। Price earning ratio is forty three point nine six, which is lower than the sector P, which is okay. And return on equity की बात करें तो ठीक है, प्रमोटर शेयर होल्डिंग ऑलमोस्ट ठीक है, प्रमोटर प्राइस में कुछ खास दिखाई देता नहीं है, this is okay, कोई प्राइसिंग है नहीं। कंपनी क्या है? Company is an integrated piping solution and multi polymer manufacturing. दोस्तों आपको शायद कंपनी के बारे में पता लग चुका होगा, नाइनटीन एटी सेवन में बनी कंपनी पीवीसी प्रोडक्ट्स बनाती है। It is currently engaged in the manufacturing of polymer piping solutions in four types of polymer, C P V C, U P V C, H D P and P P R. अभी तक कंपनी का नाम पता लग गया तो प्लीज कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, नहीं तो चलिए देखते हैं कौन सी कंपनी है। मार्केट कैप छह हजार चार सौ अस्सी करोड़ के आसपास, स्टॉक काफी forty three point nine percent, R O C twenty seven point six percent, current price five eighty six चल रहा है, बुक वैल्यू एक सौ बारह रुपए की है, ओके है, R O E twenty one percent. ये फैक्टर बहुत ही शानदार है इसका। हाई लो है seven forty eight and five hundred ten का, dividend yield point six zero, दस रुपए की फेस वैल्यू। चार्ट देख के शायद आपको समझ में आ गया होगा कंपनी कौन सी नहीं है, तो नाम बताता हूँ। कंपनी का शायद ब्रेकआउट होगा छह सौ रुपए के आसपास, कंसोलिडेट करके कंपनी ब्रेकआउट कर सकती है। जिसका होल्डिंग पीरियड अगर एक साल का मान के रखूं तो मुझे लगता है कंपनी आठ साढ़े आठ सौ नौ सौ रुपए तक जा सकती है, जहां पे रिटर्न्स बहुत ही शानदार थर्टी टू फोर्टी परसेंट की रिटर्न्स हमें एक साल में देखने को मिल सकती है। ये मेरा मानना है, अपनी एनालिसिस कर लीजिएगा, कोई बाइंग सेलिंग एडवाइस नहीं है, मेरा ऑब्जर्वेशन आपसे शेयर कर रहा हूँ। और कंपनी का नाम है fifth in the list is Prince Pipes and Fitting Limited. Hope आपको मजा आएगा दोस्तों। प्लीज आगे बढ़ने से पहले एक हजार लाइक का हम टारगेट इस वीडियो के रखते हैं। Please press likes and move ahead, and please do not forget to share this video with your friends.
So दोस्तों ये थे आपके लिए पांच चुनिंदा शेयर्स। कोई भी बाइंग सेलिंग एडवाइस नहीं दे रहा हूं, बट हाँ अपनी ऑब्जर्वेशन आपसे शेयर की है, तो प्लीज एक एक स्टॉक का डीप रिसर्च कीजिए। देखिए मैंने इन शेयर्स को क्यों चूज किया, मेरा ऑब्जर्वेशन, मेरा आउटलुक मैंने रखा, आप अपने आउटलुक के साथ में निवेश कीजिए। और हाँ, do not lay all of your eggs into one basket. सारा पैसा एक शेयर में नहीं लगाना, मनी मैनेजमेंट करना है, पैसा होना चाहिए, क्योंकि मार्केट के क्रैशेस और करेक्शंस एक अपॉर्चुनिटी होते हैं जो आपको वेल्दी बनाने की तरफ लेके जाते हैं। तो अगर आप करेक्शन से डरते हैं तो एक वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, आई बटन में भी वीडियो आ रही होगी, और उस वीडियो को जरूर देखिएगा, क्योंकि शायद वो आपका ब्रेन वॉश करेगी, ये बताने में हेल्प करेगी कि अगर करेक्शन हो, क्रैशेस हो तो आपको क्या करना चाहिए। All the best, happy investing.